नमस्कार मैं जीशान जावेद आप देख रहे हैं न्यूज नेटवक टुड़े का सिटी सेंटर रीवा मेरे साथ देखिए दिन भर रीवा में क्या घटा क्या कुछ हुआ मेडिकल कालेज में प्रसासनिक अधिकारी की न्यूक्ति के विरोज में कल काली पट्टी तो आज काम का भैसकार कर दिया डाक्टरों ने सीवा इमर्जन्सी से वहां को छोड़कर जिसकी वज़े से गंभीर रोगियों को इलाज मिला मेडिकल कालेज के डॉक्टर प्रसासनिक अधिकारी की न्यूक्ति के विरोज में हरताल पर हैं इंदिवें डाक्टरों का साथ तोर से कहने हम अपना काम बहतर तरीके से कर रहे हैं हम नहीं चाहते किसी बाहरी का यहां पर न्यूक्ति की जाए उसकी दख्लंदाजी हो सरकार ने मेडिकल कालेजों में प्रबंदन के लिए प्रसासनिक अधिकारी की न्यूक्ति का एलान कर दिया है जिसका डाक्टरों दौरा विरोध किया जा रहा है प्रदेश के सभी मेडिकल कालेज और उससे संबत कालेजों के दौरा पहले दिन काली पट्टी बांग कर विरोध किया गया था और बात ना माने जाने पर हरताल की चेतावनी दी थी मंगलवार को स्याम साम मेडिकल कालेज के सभी डॉक्टरों ने काम का बहिसकार कर दिया सिर्फ एमर्जनसी सेमाई ही प्रारम रही डॉक्टर एक जगा एकत्र हुए तब ही हमारी टीम ने उनसे बात की डॉक्टरों का साब तोर से कहना का अस्पटाल में प्रसाषनिक अधिकारी की नियुक्ति का विरूद किया जा रहा है हमने कई डॉक्टरों से बात की किस वज़़े से आप हड़ताल पर हैं आपकी वज़े से अस्पटाल की विवस्तचरमरा रही है डॉक्टरों ने क्या कुछ कहा आईए आपको मेरा नाम दॉक्टर पद्मा शुक्ला है, मैं गाइनी में हूँ, असोशेट प्रोकेसर हूं, गाइनी विभाग कुछ अज हम सिर्फ अपना असयोग दिखा रहे हैं प्रसासन को कि हम अगर हमारी मांगे मान भी जाती है, तो हम आगे हर्ताल पर नहीं जाएंगे, और मरीज्यों को सुविधा नहीं पूरी व्यवस्ता कर रखी है, साथ में ही इमर्जन्सी सुविधाय हमने सुचारू रखी है, सिर्फ रूटीन का ही काम बन किया है मेरा नाम दॉक्टर हुदेश दिक्षिद है, मैं इस समय पर मध्यपुदेश एस्टेट जेट जेडिया प्रेफिरेंट हूँ अभी जैसा के ज्याद है के सरकार इस तरीका कोई पस्ताव लेके आने वाली है, इसमें प्रसासने के बित्ती प्रबंधन है तू जिप्टी करेक्टर या फिर SDM की नोत्ती की जाएगी इस समय जैसा के आप सब लोग जानते ही है कि हमारा जो प्रोग्रेसिब मध्यपुदेश मेडिकल टीचर से इसका पुर्जर विरोट कर रहा है और मध्यपुदेश जुनियर ड़क्टर असोचीएशन एम्टीए को पूरता समर्थर अपना प्राप्त करता है और सरकार से न दें काँ उते तरीके कि तरीके की तग्राव की इस्तिति ना श्त्पन की जै इसे मरीजों का ही नुपसान होता है और बिगत्ठ समय में देखा गया है यह सफ這個 डिक्राव किस्तिति समय समय पर बनती रह Neben तो मेंगरा और me अधिया पाल में नहीं है जैसा कि आपको हमारे सच्छर्टी साथ जो एंट्रेज और अधियोग है, हम दो हरताल में नहीं है, हम लोगों को खुदी अच्छा नहीं लगता कि हमारे मरीज जो हैं, हमारे बच्चे जो हैं, इस्टुडेंट्स हैं, वो उनकी पढ़ाई सफर करे या हमारे मरीजों की ट्रीटमेंट जो है, वो सफर करें, लेकिन इस तरह का जो डिसिजन होता है, वो जो सरकार ले रही है, उसके फेवर में नहीं है, हम लोगों कि हमारे पास अल्रडी अड्मिनिस्ट्रेटिव ओफिसर्स पहले से ही बठाए गए हैं, हम सब मेडिकल मरीजों को मिलने वाले ओपरेशन एबं सभी सोविधाओं की क्वालिटी इस चीज का प्रमाण है, ये प्रस्ताव पूरी तरह से औचित पहीन है और इसका हम लोग विरोध कर रहा हैं दिन भर की तादा तरीन खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबरें और देखते रहें न्यूज नेटवर्क टुड़े लोग